आज के स्मैकडाउन के एपिसोड को देख के ये बात तो अब कहनी पड़ेगी कि Roman Reigns के पूरे रेन के अंदर जितना दिमाग का दही केविन ओवंस ने किया है Roman Reigns का, उतना और किसी ने भी नहीं किया होगा। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. तो इस वीडियो में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं आज हुए स्मैकडाउन के एपिसोड के बारे में, और स्मैकडाउन की जो स्टार्टिंग है वो सबसे पहले हमको the blood line के साथ देखने को मिलती है। एक तरफ कमेंट्री वाली टेबल की साइड से अटैक करना शुरू कर रहे हैं Solo Sikoa, Sami Zayn and the Usos, और उसके बाद Roman Reigns का थीम सॉन्ग प्ले होता है। Roman Reigns अपनी एंट्रेंस करते हुए रिंग के अंदर आ रहे हैं, सारे के सारे बंदे अपनी जो फिंगर है उसको रेस कर रहे हैं और अपना दबदबा दिखा रहे हैं। इतने में क्या होता है, जो ऊसी ऊसी के चैंट्स हैं वो फैंस की तरफ से लगने शुरू हो जाते हैं। Roman Reigns अपने आप को एक्नॉलेज करने के लिए कहते हैं, और इस बार हम कहते हैं कि इस बार हम चीज़ों की शुरुआत थोड़ी डिफरेंट तरीके से करेंगे। Sami Zayn को बोलने का मौका दिया दिया जाए, और जैसे ही Sami Zayn माइक के ऊपर आते हैं, अब एक कंफ्यूजन था कि ब्लड लाइन ने आते ही रॉ पर धमाका तो किया 2023 में, स्मैकडाउन पे भी किया, लेकिन 2022 के एंड में क्या हुआ था, Roman Reigns and Sami Zayn match हारे थे। अब Sami Zayn उन सारी बातों को भूल गए हैं। 2023 के अंदर वो कह रहे हैं कि हमने आते ही रॉ के ऊपर अटैक किया है, फिर हम स्मैकडाउन में भी इस तरीके से कर रहे हैं, अपना जो दबदबा उसको दिखाना चाहते हैं। ऐसा बोलते बोलते ही Roman Reigns कहते हैं चलो ये 2023 की बात है, 2022 की बात करते हैं। 2022 में क्या हुआ था? 2022 में स्मैकडाउन के पूरे साल का सबसे बड़ा मैच हुआ था और उस मैच के अंदर Roman Reigns and Sami Zayn जीते नहीं थे। अब ऐसा क्या कि Roman Reigns खुद डाउट में है कि क्या ऐसा पॉसिबल है कि Roman Reigns किसी मैच के अंदर है और वो हार जाए। अब जब Roman Reigns को इस बात का रियलाइजेशन हो रहा है कि सच में Roman Reigns हारा है उस मैच के अंदर, क्योंकि वो ट्राइबल चीफ है, वो कभी हारता नहीं है, वो शॉट्स लेता है तो फिर वो जो बात बोल रहा है वो वो करता है। ऐसा कहते कहते Roman Reigns को गुस्सा आ गया और वो कहते हैं मैं नहीं हारा, Sami Zayn हारा है। और उसके बाद वो Sami Zayn के ऊपर चढ़ गए, भाई गुस्से में बोल रहे हैं, उनको कह रहे हैं क्या तू ट्राइबल चीफ बनना चाहता है, क्या तेरे को पता है इस लेवल पर ऑपरेट करके कैसा लगता है, क्या क्या सारा बर्डन होता है, ये सारी बातें जो Roman Reigns है वो Sami Zayn को बता रहे हैं। Sami Zayn की बोलती भाई बिल्कुल बंद है, बंदे के मुंह से चूं तक आवाज़ निकली, क्योंकि उसे पता है यहाँ पर अगर उसने एक भी वर्ड इधर उधर बोला तो उसके लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। अब इससे पहले Roman Reigns और कुछ ज़्यादा बोलते Sami Zayn को, केविन ओवंस का थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है, केविन ओवंस का थीम सॉन्ग प्ले होता है और वो कहते हैं यार Roman Reigns तो हमेशा जो है काफ़ी कलेक्टिव रहता है, काम रहता है, अभी ये जो तू कर रहा है सही नहीं लग रहा है मुझे बिल्कुल भी, और ये Sami Zayn के ऊपर तेरे को कोई गुस्सा है चढ़ने वाली बात नहीं, तेरी प्रॉब्लम मैं हूं, क्योंकि तूने खुद इस बात को एडमिट किया है कि तुझे है केयू प्रॉब्लम। और लास्ट टाइम ऐसा तू कब फील कर रहा था? लास्ट टाइम भी तभी फील कर रहा था जब तेरा पाला मेरे से पड़ा था। यानी केविन ओवंस बता रहे हैं जब जब मैं तेरे लपेटे में आता हूँ या तू मेरे लपेटे में आता है, तेरा जो दिमाग है वो बौखला जाता है। और वो कहते हैं इसको सेटल करने का एक तरीका है, क्यों ना मैच कर लेते हैं रॉयल रंबल के अंदर। Roman Reigns कहते हैं तो हमेशा हमेशा के लिए चले जाना। इस पर केविन ओवंस कहते हैं मैं हमेशा के लिए जाऊंगा तो नहीं, लेकिन हाँ हम दोनों मैच जरूर कर सकते हैं। और उसके बाद वो Sami Zayn से ये भी कहते हैं कि जो तो अपनी बॉल्स है ना उसको Roman Reigns की पॉकेट से पहले जरा बाहर निकाल ले, <laughs> ऐसा करके वो जो है बात कर रहे हैं और ऐसा कह के वो चले जाते हैं। इस तरीके से जो royal rumble premium live event है आज स्मैकडाउन के शो पर केविन ओवंस और Roman Reigns का मैच ऑफिशियल हो गया है। अभी और भी बहुत सारी चीज़ें हुई ब्लड लाइन से रिलेटेड शो के ऊपर, उसके बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे। लेकिन नेक्स्ट चीज़ हमको शो के ऊपर देखने को मिलती है वो था कोफी किंगस्टन सैंटोस एस्कोबार के बीच में एक सिंगल्स मैच। इस मैच के अंदर ज़्यादा बताने के लिए कुछ खास है नहीं। रिंग साइड के ऊपर जो है, क्योंकि सैंटोस एस्कोबार नंबर्स गेम भी खेल रहे थे यहाँ पे, तो वो चीज़ उनकी काफ़ी बेनिफिट में आई।
और सेंटोस एस्कोबार ने अपना फैंटम ड्राइवर लगा के केविन ओवेंस को इस मैच में पिन कर दिया और इस तरीके से सिंगल्स मैच के अंदर विक्ट्री ले ली। इसके बाद शो के ऊपर बैक स्टेज से एक चीज़ देखने को मिलती है, वो थे Sami Zayn. अब Sami Zayn एंटर करना चाह रहे हैं Roman Reigns के लॉकर रूम के अंदर, लेकिन पॉल हेमन पहली बार आ गया वगैरह, नहीं नहीं ना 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 अभी अंदर नहीं जा सकता, तो ऊसोस भले ही चले जाते हैं। पॉल हेमन कहते हैं चल कोई बात नहीं, Roman Reigns तुझे ऐसा बोलते हैं, मैं तेरा अभी भी दोस्त हूँ, कंधे पर हाथ रखते हैं Sami Zayn के। लेकिन Sami Zayn पूरे डिस्टर्ब नजर आ रहे हैं कि अचानक से ये क्या हो गया, उसी उसी उनको चैंट मिल रहे हैं फैंस की तरफ से, सब लोग उनके बारे में कर रहे हैं, लेकिन अब ये गड़बड़ क्या हो गई बीच में, अब तक तो मामला सारा सेटल हो गया था, अभी चीज़ें सेटल होनी बाकी थी। अगेन थोड़ी देर में और इसके बारे में बात करेंगे। बट नेक्स्ट चीज शो के ऊपर होती है मिक्स्ड टैग टीम मैच और स्कारलेट बूड्रो का जो आज इन रिंग डेब्यू है, कह सकते हो आप, हो चुका है। कैरन क्रॉस के साथ उन्होंने मिक्स्ड टैग टीम मैच में रेसल किया अगेंस्ट एमा और उनके साथ में मैड कैप मॉस थे। कोई शक वाली बात है ही नहीं इस मैच के अंदर, Karrion Kross and Scarlett Bordeaux हार ही नहीं सकते थे और वही हमको इस मैच में रिजल्ट देखने को मिलता है। कैरन क्रॉस ने अपना जो सबमिशन मूव है उसमें फंसा लिया मैट कैप मॉस को और इस तरीके से वो मैच को जीत गए। मैच खत्म होने के बाद रे मिस्टीरियो को टीज करना कैरन क्रॉस का कंटिन्यू था, क्योंकि यहाँ पे आके उन्होंने मास्क बनाया सबसे पहले रे मिस्टीरियो का और उसके बाद वो क्या करते हैं कि रे मिस्टीरियो का कार्ड है वो चेस्ट पर रख देते हैं मैट कैप मॉस की। तो भले ही उन्होंने लपेट लिया मैट कैप मॉस को, लेकिन असली निशाना उनके रे मिस्टीरियो हैं। देखते हैं आपस में ये कब उलझते हैं। नेक्स्ट चीज शो के ऊपर होती है शार्लेट फ्लेयर, और शार्लेट फ्लेयर आज रिंग के अंदर आती हैं और मैं सही बता रहा हूँ भाई, मैं सरप्राइज हो गया आज जो रिएक्शन क्राउड की तरफ से शार्लेट फ्लेयर को मिला है। मुझे लगता था यार शार्लेट फ्लेयर इतनी ज़्यादा चैंपियनशिप विक्ट्री ले चुकी हैं, अब उनको कोई क्या ही पसंद करेगा, फैंस उनसे ऊब चुके होंगे। लेकिन आज क्राउड ने बिल्कुल डिफरेंट रिएक्शन दिया। क्राउड जब शार्लेट फ्लेयर आती हैं तो उनको रिएक्शन भी अच्छा मिला, फिर वो ये भी कहते हैं उन्होंने तुम सबको मिस किया, तुमने भी मुझे किया होगा, फिर वो ये भी कहते हैं तुम मुझे चीयर करो, बू करो या फिर मेरी वू करो, ऐसा कह के वो बात करी। वो क्राउड उस पर रिस्पॉन्ड भी कर रहा है, काफ़ी अच्छी तरीके से एंगेज था वो शार्लेट फ्लेयर के साथ में, जो मेरे लिए देखना सरप्राइजिंग था। बट शायद कुछ तो कर रही है शार्लेट फ्लेयर ऐसा अलग। आज प्रोमो में वो रोबोटिक भी कम नज़र आ रही थी, मुझे कहना पड़ेगा क्योंकि मैंने उनको जब बेकार बोला तो अच्छी बात भी उन्होंने आज करी है। इसके बाद क्या होता है, सोनिया डेविल आके उनको इंटरप्ट करती हैं और वो एक तरीके से उनको मैच के लिए चैलेंज करती है, मैच हो भी जाता है एंड क्या ही रिजल्ट होना था। शार्लेट फ्लेयर ने अपना जो सबमिशन मूव है उसमें फंसा लिया सोनिया डेविल को और उसके बाद उन्होंने इस मैच में विक्ट्री ले ली। कोई खास चैलेंज काम आया नहीं, सोनिया डेविल का कुछ फायदा नहीं हुआ आज ऐसा करने का स्मैकडाउन के ऊपर। नेक्स्ट चीज शो के ऊपर होती है रॉयल रंबल में क्वालिफाई करने के लिए मैच। ये चीज़ मुझे अच्छी लगी देख के, ट्रिपल एच के कंट्रोल में, फिलहाल तो ट्रिपल एच का कंट्रोल ही मैं कहूँगा। अब मैं हंस क्यों रहा हूँ ये बात कहने में कि ट्रिपल एच के पास स्टिल कंट्रोल है, क्योंकि बहुत सारी भसड़ मच गई है डब्ल्यू डब्ल्यू में पिछले बारह चौबीस घंटों के अंदर में। विंस मैकमैहन के बारे में आपको चीज़ बताई थी, खैर इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे आने वाली वीडियोस के अंदर में। तो रिको रिकोशे और टॉप डॉलर के बीच मैच, तो भाई टॉप डॉलर कितने, मतलब मुझे बोलना तो नहीं चाहिए क्योंकि हर कोई बंदा अगर आ रहा है टेलीविजन के ऊपर मेहनत करके आएगा, लेकिन टॉप डॉलर सच में यार बहुत बोरिंग है। मतलब क्या ऐसी चीज़ मैं देखूँ उनके अंदर जो मुझे ऐसा पता नहीं क्या है, मुझे तो हिट रो का मामला समझ में नहीं आता। रिकोशे ने हरा दिया इस मैच में टॉप डॉलर को, रिकोशे ने अपना जो स्पॉट ऑफ फिक्स कर लिया रॉयल रंबल के अंदर। लेकिन मैच खत्म होने के बाद ये जो पूरी हिट रो है इन्होंने रिकोशे को बजा दिया, ब्रॉन स्ट्रोमैन उसके बाद सेव करने के लिए आते हैं। ये था इस पूरे सेगमेंट के अंदर।
नेक्स्ट चीज बैक स्टेज से हमको देखने को मिलती है और ये थे Roman Reigns and Sami Zayn. अब यहाँ पे आके Sami Zayn अपोलोजाइज करे Roman Reigns को, भाई सॉरी ठीक है मैं ट्राइबल चीफ नहीं बनना चाहता, ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम बिल्कुल गलत सोच रहे हो मेरे बारे में, ऐसा वैसा करके वो एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। लेकिन Roman Reigns ने कहा मैं तुम्हारी अपॉलोजी लूंगा ही नहीं। अब ऐसा कहते ही Sami Zayn के फिर से होश उड़ गए, होश वो कह रहे भाई अभी ये क्या होगा, मैं कैसे सिचुएशन को कंट्रोल करूँ। Roman Reigns कहते हैं मैं वो बंदा हूं जिसे अपोलोजाइज करना चाहिए, और वो कहते हैं I am sorry Sami. ऐसा उन्होंने क्यों कहा, इसके पीछे एक्सप्लेनेशन Roman Reigns देते हैं कि जो भी कुछ हो जाए मुझे सबके क्राउड के सामने तेरे को ऐसे बिहेव नहीं करना चाहिए जो मैंने सारी बातें बोली। और केविन ओवंस एकदम सही कह रहा है, मुझे प्रॉब्लम तेरे से नहीं है, मुझे प्रॉब्लम केविन ओवंस है और उन सारी चीज़ों का जो है ना क्या कहते हैं ठीक रहा वो Sami Zayn के सिर फूट गया, ऐसा मैंने कर दिया। इसके बाद क्या होता है, अगर Sami Zayn को अपने आप को रिडीम करना है तो Roman Reigns पॉल हेमन को बताते हैं क्या करना है। पॉल हेमन कहते हैं नेक्स्ट वीक Kevin Owens और Sami Zayn का मैच होगा जहां पे तेरे पास मौका है अपने आप को रिडीम करने का। Sami Zayn कहते हैं हम इसको कंट्रोल कर लेंगे, नहीं नहीं, फिर वो कहते हैं मैं इसको कर लूंगा, ऐसा कह के वो अपने सेंटेंस को करेक्ट करते हैं। इसका मतलब कि नेक्स्ट वीक Kevin Owens और Roman Reigns का मैच होने से पहले रॉयल रंबल के अंदर Sami Zayn को केविन ओवंस के साथ में लड़ना है। और गाइस शो के मेन इवेंट के अंदर मैच आता है Undisputed Tag Team Championship के लिए, Usos versus Drew McIntyre and Sheamus. और Sami Zayn ना पहले सेगमेंट से उठ के जा रहे होते हैं कि वो सपोर्ट कर लें अपने भाई बंधुओं का, लेकिन Roman Reigns कहते हैं बैठ जाए यहाँ पे आराम से मजे लेके हम लोग देखेंगे। और मजे तो वैसे रहते भाई, पहले खुद पॉपकॉर्न खा रहे हैं, मतलब जितना इंटरेस्टिंग टेलीविजन के ऊपर मामला चल रहा है ना उतना ही बैक स्टेज से सेगमेंट भी लग रहा है। पहले Sami Zayn अकेले पॉपकॉर्न खा रहे हैं, उसके बाद उन्होंने Roman Reigns को भी थमा दिया। इतने फनी लग रहे थे ना Roman Reigns जब वो पूरा ये मैच है। यूजुअली तो हमको काउच पे बैठे से चौड़ के देखते हैं, लेकिन क्योंकि Sami Zayn बैठे हुए थे तो वो एक अलग ही फ्लेवर ऐड कर रहा था सारी चीज़ों में, बहुत मजा आ रहा था उस चीज़ को देख के। और क्या वाकई में ज़रूरत पड़ती Sami Zayn की रिंग के अंदर, रिंग के आसपास, रिंग साइड के ऊपर? वेल ऐसा तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ऊसोज ने यहाँ पर सक्सेसफुली अपनी टैग टीम चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया। थोड़ी सी भसड़ जरूर मस्ती है, ऐसा लगा कि शायद टाइटल चेंज हो सकता है, लेकिन रिंग साइड के ऊपर सोलो सिकोवा ड्रू मैकेंटायर को बजा देते हैं, उसके बाद ब्रॉलिंग ब्रूट्स के बंदे सोलो सिकोवा को लपेट लेते हैं। एंड में फिर हम लोगों ने देखा कि जिमी एंड जी उसो ने मिलके ही साथ में पिन कर दिया, जो कि रेफरी ने देखा नहीं। अगेन फिर से वही बात हुई और इस मैच में ऊसोस ने चैंपियनशिप को रिटेन कर लिया। एक बार टॉप रोप के ऊपर चढ़ के जो उन्होंने व्हाइट नॉइस लगाया था ड्रू मैकेंटायर शेमस ने, वो काफी तगड़ा मूव लगा। ड्रू मैकेंटायर की क्लेमोर के ऊपर भी पिन ब्रेक हो जाता है, तो मूवमेंट्स काफी तगड़े तगड़े दिए इस मैच के अंदर, बट ऊसोस हार नहीं सकते चैंपियनशिप। थ्रेट थे एक तगड़े वाले अब तक के मैं कह सकता हूँ, बट ब्लड लाइन के फेवर में ऊसोस ने अपनी जो चैंपियनशिप है उसको रिटेन कर लिया। आज का स्मैकडाउन का एडिशन मुझे तो काफी पसंद है, आपको कैसा लगा मुझे आप लोग बताना कमेंट सेक्शन में। ये वीडियो गाइस अगर अच्छी लगी तो उसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो, and see you guys in my next video.